नमस्ते, आज हम एक और रीडिंग करने वाले हैं। देखते हैं आपके पर्सन के दिल दिमाग में आपको लेकर क्या ख्याल है, वो इस वक्त आपके बारे में क्या कुछ सोच रहे हैं, क्या उनके दिल दिमाग में चल रहा है। कोशिश करते हैं जानने की। तो सबसे पहला, ये इंसान को ऐसा लगता है कि वो ना कोई डिसीजन नहीं ले पा रहा है, जैसे कि उसका थर्ड आई चक्र ब्लॉक है। उस इंसान को लगता है कि वो कुछ देख नहीं पा रहा है, वो कुछ ऐसी बातें हैं जो मतलब उसके सामने हैं लेकिन वो देख नहीं पा रहा है, वो आपकी अच्छाइयों को देख नहीं पा रहा है। आपके पर्सन ऐसा कुछ जानना चाहते हैं जो उस इंसान को नहीं समझ में आ रहा है। मे बी ऐसे कुछ गलतफहमियाँ उस इंसान को हुई है जो वो जानना तो चाहता है लेकिन उसके समझ में नहीं आ रहा कि ये क्या है। ऐसी कोई बात हुई है जो इंसान उसके बारे में लगातार सोच रहा है लेकिन उसके समझ में ही नहीं आ रहा है। तो उस इंसान को लगता है कि उससे कुछ हाइड है, उससे कुछ छुपा है, ऐसे आपके पार्टनर को फील हो रहा है। वो पर्सन आपकी बहुत ज़्यादा केयर कर रहे हैं। अगर इस इंसान ने आपको पहले इतना ज़्यादा केयर नहीं किया था, आपके प्यार की कदर नहीं की थी, आपके भावनाओं की कदर नहीं की थी, तो ये सब कुछ अब इस इंसान को रिग्रेट हो रहा है उस बात के लिए। तो ये इंसान आपकी बहुत केयर करने लगा है, इस इंसान को आपकी बहुत फ़िक्र होने लगी है, वो लगातार आपके बारे में सोच रहे हैं और वो इंसान इस प्यार को एक नए मोड़ पर लेकर जाना चाहते हैं, एक नेक्स्ट लेवल तक लेकर जाना चाहते हैं और वो आपको बहुत सारा प्यार देना चाहते हैं, वो आपकी केयर करना चाहते हैं, आपको संभालना चाहते हैं। देखो, विक्ट्री चाहते हैं आपके पर्सन, इस प्यार में विक्ट्री चाहते हैं, वो हारना नहीं चाहते हैं बिल्कुल भी। Number twenty eight, number fourteen, number thirty seven, okay, three seven आपके लिए कुछ खास हो सकता है। फोर्टीन, ट्वेंटी एट ये नंबर कुछ आपके लिए खास हो सकते हैं। आपके पर्सन चाहते हैं इस रिलेशन में जीत, वो हारना नहीं चाहते हैं, बिल्कुल भी नहीं। वो आपको जीतना चाहते हैं, वो इस प्यार को पाना चाहते हैं। और क्या है, देखो कार्ड नीचे गिर गया यहाँ पर। यहाँ पर है क्लिनजिंग टू द पास्ट. आपके पर्सन जो कुछ भी पास्ट में हुआ है, चाहे उस इंसान ने आपको परेशान किया या चाहे आप दोनों का झगड़ा हुआ, चाहे आपने उस इंसान को हर्ट किया हो या उस इंसान ने आपको हर्ट किया हो, चाहे जो कंडीशन हो, वो इंसान उस पास्ट की एनर्जी को भूलना चाहते हैं। उस पास्ट की एनर्जी से आपके पार्टनर बाहर निकलना चाहते हैं और वो बैलेंस करना चाहते हैं इस रिलेशन में। करेज डेफिनेटली हो सकता है कि इस इंसान के अंदर हिम्मत ही नहीं थी अब तक कि वो आपकी तरफ आए, एक्शन ले, लेकिन वो इंसान पूरे करेज के साथ अब इस रिलेशन में आगे बढ़ना चाहते हैं। हिम्मत आई है आपके पार्टनर के अंदर, वो आपके खातिर पूरी हिम्मत के साथ इस रिलेशन में आगे बढ़ना चाहते हैं। डेफिनेटली इस इंसान के अंदर हिम्मत ही नहीं थी। इस इंसान को ऐसा लगता था कि वो कुछ नहीं कर सकता। देखो, आपके लिए बहुत फिजिकल अट्रैक्शन आपके पार्टनर बहुत ज़्यादा फील कर रहे हैं। कुछ नेगेटिव ख्याल भी है, ऐसा नहीं कि वो हंड्रेड परसेंट पॉजिटिव सोच रहे हैं, कुछ नेगेटिव ख्याल भी है, लेकिन एक विश्वास अब उस इंसान के अंदर आ रहा है कि नहीं, वो कुछ कर सकता है, वो आगे बढ़ सकता है, वो आपके लिए कुछ कर सकता है। तो ये कुछ एनर्जी यहाँ पर है और फिजिकल अट्रैक्शन भी बहुत ज़्यादा हो रहा है। देखो, पास्ट लाइव्स, आपके पर्सन को ऐसा लगता है कि ये जो रिश्ता है वो इस जन्म का नहीं है, वो पिछले जन्म का है, जन्म जन्म का साथ है आपका, ऐसा कुछ आपके पर्सन को फील होने लगा है। ऐसा लगता है उनको कि वो आपको पहले से ही जानते हैं। देखो, आइसोलेशन, उस इंसान को पता है कि उसने आपको दुख दिया है, आपको हर्ट किया है, आपको बड़ी तकलीफ़ दी है और वो पार्टनर आपको इस एनर्जी से निकालना चाहता है। और यहाँ पर क्लिनजिंग द पास्ट, वो इंसान जानता है कि आपका दिल टूटा है और अगर ये इंसान खुद हर्ट है तो वो अपने आप को भी हील करना चाहता है, वो आपको भी हील करना चाहता है। आइसोलेशन की एनर्जी है यहाँ पर। हो सकता है कि आप ना किसी से बात कर रहे हो, अपना गम आप अंदर ही अंदर पिए जा रहे हो, बहुत तकलीफ़ से आप गुजर रहे हो और वो पर्सन ये बात को जान पा रहा है, वो रियलाइज़ कर पा रहा है कि उसने आपको क्या दुख दिया है, आपको क्या तकलीफ़ दी है। और बॉटम में शेयरिंग, आपका पर्सन ये सारी बातें जो कुछ भी वो अभी आपके लिए फ़ील कर रहा है वो सब कुछ आपके साथ शेयर करना चाहता है और कहीं ना कहीं वो अपने दोस्तों के साथ भी ये सब कुछ शेयर कर रहा है। स्ट्रेस, बहुत ज़्यादा स्ट्रेस हो रहा है। ऐसा नहीं कि आपके पार्टनर आपके बिना खुश हैं, उस इंसान को भी बहुत ज़्यादा स्ट्रेस हो रहा है आपके बिना और वो ये सारी बातें अपने दोस्तों के साथ भी शेयर कर रहे हैं और वो आपके साथ भी शेयर करना चाहते हैं। और बॉटम में वापस पास्ट लाइव्स है, ये इंसान जानता है कि जो रिश्ता है वो इसी जन्म का नहीं है, आप पिछले जन्म में भी एक साथ थे, ऐसा कुछ आभास इस इंसान को होने लगा है। और आपके पर्सन चाहते हैं आपको पाना, वो आपको खोना नहीं चाहते हैं, वो इस स्ट्रेस से आपको निकालना चाहते हैं, वो खुद को भी निकालना चाहते हैं, वो आपके पास वापस आना चाहते हैं, अपने दिल के सारे जज्बात, सारी feelings आपसे जाहिर करना चाहते हैं। ये पार्टनर को ऐसा फील होने लगा है कि वो अपनी ही feelings से भाग भाग कर अब थक चुका है, वो आपसे दूर नहीं रह सकता। ये बात तो उस इंसान को समझ में आ चुकी है। अब कितना भी स्ट्रेस ले, कितना भी कुछ कर ले, वो आपसे दूर नहीं रह सकता और ना ही वो आपको भूल सकता है। तो इससे अच्छा है उस इंसान को लगता है कि अब उसकी केयर करने में ही भलाई है, उसको प्यार करने में ही भलाई है, ना कि उससे दूर भागने में भलाई है। तो वो पर्सन इस स्ट्रेस से निकलना चाहते हैं, आपको भी निकालना चाहते हैं और वो इस प्यार की एक नई शुरुआत चाहते हैं, क्योंकि वो इंसान खुद परेशान हो गया है, उससे अब ये दर्द, ये तकलीफ़ सही नहीं जा रही है, स्ट्रेस उससे बर्दाश्त नहीं हो रहा है। दी लवर, सबसे पहले कार्ड ने टैरो से बता दिया है कि ये इंसान आपसे कितना प्यार करता है, इमोशनली फील कर पा रहा है। दी लवर्स की एनर्जी, इंसान हमेशा आपको देखना चाहता है, आपके पास रहना चाहता है, आपको प्यार देना चाहता है। जेमिनाई हो सकते हैं आप में से कुछ लोग।
टेन ऑफ पेंटाकल्स, आपके पार्टनर कंप्लीशन चाहते हैं अब इसमें, अब वो किसी के सुनना नहीं चाहते। अगर फैमिली इशू था, टेन ऑफ पेंटाकल्स की एनर्जी है, कुछ लोगों के लिए हो सकता है कि इस इंसान की तरफ से फैमिली इशू था, तो अब ये इंसान किसी के लिए आपको छोड़ना नहीं चाहते हैं, वो आपके लिए स्टैंड लेना चाहते हैं। Taurus, Virgo, Capricorn, ten of pentacles, वो कंप्लीशन चाहते हैं, वो आपको बहुत मिस करते हैं। फोर ऑफ वॉन्ड्स की एनर्जी है गाइज यहाँ पर। डेफिनेटली ये इंसान आपसे प्यार करता है और शादी भी आपसे ही करेगा। मुझे ऐसा लगता है कि यहाँ पर कुछ लोग ऐसे हैं कि आपके पार्टनर के घर वाले बिल्कुल तैयार नहीं हैं इस बात के लिए, और ये इंसान अब आपके लिए स्टैंड लेना चाहता है, ये इंसान अपने घर वालों से बात करना चाहता है शादी के बारे में। दिल में शादी के ख्याल बहुत ज़्यादा आ रहे हैं। फोर ऑफ वॉन्ड्स के एनर्जी ने बता दिया कि आपके पर्सन कितना ज़्यादा पैशनेट फील कर रहे हैं आपके लिए, बहुत ही पैशनेट। दी मून, कुछ झगड़े हुए हैं क्या आप दोनों के, या तो किसी और की वजह से आप दोनों के झगड़े हुए हैं, या तो कोई नहीं चाहता कि आप दोनों की शादी हो। देखो यहाँ पर फोर ऑफ वॉन्ड्स भी है और यहाँ पर दी मून भी है। हो सकता है कि इस इंसान की मदर, सिस्टर कोई रुकावट लेकर आ रहा है इस रिश्ते में, शादी करने में बहुत प्रॉब्लम आ रहे हैं, ऑब्स्टेकल्स आ रहे हैं किसी और की वजह से, ऐसा भी हो सकता है। और ये इंसान उन लोगों के ऊपर, उस हालात के ऊपर बहुत ज़्यादा इस इंसान को गुस्सा आ रहा है। उस इंसान को लगता है कि उसके साथ ही ऐसा क्यों हो रहा है। वो चाहता है आपसे प्यार करना, वो चाहता है आपसे शादी करना, तो क्यों साथ नहीं दे रहे। अगर घर वाले सपोर्ट नहीं करे तो इंसान बड़ा गुस्सा है उन लोगों के ऊपर कि ऐसा क्यों हो रहा है उसके साथ, उसके घर वाले ही उसके प्यार के ख़िलाफ़ क्यों है। अगर घर वाले उसके ख़िलाफ़ नहीं हैं तो वो सिचुएशन के ऊपर बहुत गुस्सा आ रहा है कि ऐसे सिचुएशन क्यों है कि वो आपसे प्यार नहीं कर सकते, ऐसे सिचुएशन क्यों है कि वो आपसे शादी नहीं कर सकते। चाहे जो ऑब्स्टिकल्स हो, लेकिन ये इंसान गुस्सा बहुत ज़्यादा आ रहा है। कुछ लोगों के साथ ये रेजोनेट होगा कि ये आपके खातिर अपने घर वालों से बहुत झगड़े कर रहा है, उनको मनाने की कोशिश कर रहा है, नाराज़ हो रहा है उनके ऊपर, गुस्सा कर रहा है उनके ऊपर, उसकी मदर के साथ झगड़े हो रहे हैं, सिस्टर के साथ झगड़े हो रहे हैं, ऐसा हो सकता है। आपकी क्या हालत है, आप क्या सोच रहे हो इस इंसान के बारे में? दी फुल, आप चाहते हो न्यू बिगनिंग करना, आपको रिस्क लगता है इस प्यार में एक न्यू बिगनिंग करना, लेकिन फिर भी आप चाहते हो न्यू बिगनिंग, या आप चाहते हो कि ये इंसान आपके लिए एक्शन ले, ये इंसान एक नई शुरुआत करे। बहुत ज़्यादा कुछ लोगों के ऐसा हो सकता है कि आपको ऐसा लगता है कि इंसान प्ले बॉय जैसी एनर्जी हो सकता है, आपको ऐसा लग रहा हो कि इसने इस्तेमाल किया है आपको, या तो आपको खुद को बहुत ज़्यादा पैशनेट सा फील हो रहा है इस इंसान की तरफ, बहुत फिजिकल अट्रैक्शन हो रहा है आजकल, या तो आप ऐसा सोच रहे हो कि इंसान ना बड़ा मतलब धोखेबाज है, ये इंसान इस्तेमाल करता है, आप बहुत इंतज़ार कर रहे हो उस इंसान का।
बहुत ही ज़्यादा इंतज़ार आपने किया है, आप थक चुके हो इंतज़ार कर कर के, और आपके मन में ऐसे बुरे ख्याल आते हैं कि कहीं इसने आपको इस्तेमाल तो नहीं किया है अपने फ़ायदे के लिए, ठीक है। और क्या गाइडेंस है आपके लिए? देखो, आपने जो हार्डवर्क किया है ना इस इंसान के लिए, वो इंसान इस बात को रियलाइज़ कर पा रहा है। उस इंसान को पता है कि आपने बहुत कुछ दिया है, बहुत कुछ किया है उस इंसान के लिए, आपने बहुत हार्डवर्क किया है, बहुत कॉल किए, मैसेज किए, उस इंसान को समझाने की कोशिश की, जो कुछ भी किया है तो बहुत ज़्यादा किया है। और उस इंसान को ऐसा लगेगा कि आपके लिए भी उसने उतना ही करना चाहिए। उस इंसान को ये फील होगा कि उसने सिर्फ आपसे लेता रहा, वो आप, आपको उसने कुछ दिया नहीं है, और वो इस बारे में सोचेगा, इक्वल गिव एंड टेक के बारे में सोचेगा। उस इंसान को ऐसा लगेगा कि अब उसको अपनी निगेटिविटी को रिलीज़ करना चाहिए। ओके, नियर फ्यूचर के बारे में हम देख रहे हैं कि आने वाले नियर फ्यूचर में क्या होगा। तो वो इंसान आपके लिए हार्डवर्क करना चाहेगा। उस इंसान को ऐसा लगेगा कि बस उससे लेता ही रहा मैं, तो उसको कुछ देना भी चाहिए। और उस इंसान को लगेगा कि जो कुछ भी निगेटिविटी है उसको रिलीज़ करना पड़ेगा, जो उसके निगेटिव ख्याल है उसको रिलीज़ करना पड़ेगा। A new romantic cycle begins definitely. ये पर्सन आने वाले समय में आपके साथ एक न्यू रोमांटिक साइकिल स्टार्ट करने वाला है। उस इंसान को ऐसा फील होगा कि अब बहुत हो गया, वो ही मेरी प्रॉस्पेरिटी है, वो आपको ही अपनी दौलत मानते हैं। और उस इंसान को लगेगा कि मैं उससे दूर नहीं रह सकता, मुझे उसके पास जाना चाहिए। Taurus, Capricorn, Virgo, Scorpio, Libra हो सकते हैं। इंसान आपके साथ एक न्यू बिगिनिंग करेंगे, एक न्यू रोमांटिक साइकिल आप दोनों के बीच में स्टार्ट होगी। और वापस यहाँ पर बॉटम में है bring love into the situation. अगर ये इंसान पहले नाराज़ होते थे, अगर आपकी कोई बात नहीं मानते थे, तो अब ये हर बात प्यार से मानेंगे। इस सिचुएशन में वो प्यार लेकर आएंगे, ठीक है। तो ये इस रिलेशन का नियर फ्यूचर है कि यहाँ पर एक न्यू स्टार्ट होने वाला है, एक न्यू रोमांटिक साइकिल स्टार्ट होने वाली है और वो इंसान प्यार से बात करेंगे। अब वो गुस्सा नहीं करेंगे, अब नाराज़ नहीं रहेंगे, वो प्यार से बात करेंगे, क्योंकि उस इंसान को आपकी अहमियत समझ में आ चुकी है। अब देखते हैं आपके लिए क्या मैसेज है, आपके लिए यूनिवर्स से क्या मैसेज है। दिल, फ्रीडम की ज़रूरत है आपको। तो आपके लिए ये मैसेज है कि जब आप इस दुनिया से जाओगे तो आप अपने साथ कुछ भी नहीं लेकर जा सकते। ओके, हम अकेले इस दुनिया में आए हैं और अकेले ही इस दुनिया से जाएंगे, लेकिन आप कुछ मेमोरीज छोड़ सकते हो यहाँ पर, किसी से प्यार कर सकते हो, किसी के साथ प्यार बांट सकते हो, और यही जो मेमोरीज है, यही जो यादें हैं, वो लोगों के दिल में छोड़कर जा सकते हो। तो यहाँ पर हो सकता है कि यहाँ पर कुछ लोग ऐसे हैं जो बहुत ज़्यादा प्यार बांट नहीं पा रहे हो, या हो सकता है कि आपने ना अपना हार्ट चक्रा ही ब्लॉक कर दिया है, आप लोगों की feelings को नहीं समझ पा रहे हो। सिर्फ आपके पार्टनर के बारे में नहीं बोल रही हूँ, सबके बारे में। आप लोगों की feelings नहीं समझ पा रहे हो, अपने माता पिता की, अपने भाई बहन की। आपको कोशिश करनी है उनकी feelings को समझने की, आपको कोशिश करनी है उनका दिल रखने की कोशिश करनी है। मे बी हो सकता है कि आप बहुत ज़्यादा हर्ट कर रहे हो किसी को, जाने अनजाने में आप किसी को हर्ट कर रहे हो। तो देखो, यूनिवर्स से आपके लिए मैसेज है कि हम इस दुनिया से जब जाएंगे तो हम कुछ भी लेकर नहीं जाने वाले, हम अकेले आए थे, अकेले जाएंगे। लेकिन अगर आप कुछ यहाँ पर छोड़ सकते हो तो वो अच्छी यादें, मीठी मीठी यादें छोड़ सकते हो। किसी से अच्छी बातें अगर करते हो तो वो लोग आपको याद रखेंगे। यही यहाँ पर आपके लिए मैसेज दिया जा रहा है। ओके, तो यही थी आपकी रीडिंग। अगर आपके साथ रेजोनेट करता है तो लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय।